पूरे विश्वा में एकरस नहीं होगा तब तक थोड़ा सा विरोध बना रहेगा और उसमें आपने गणा साव दान रहना पड़ेगा कि आपका नाम खंडित ना हो वैलू है कहते हैं परमात्मा कहते हैं जैसे माता गरब कूं रख यतन बनाए और ठेस लगए तच्छन होए तरी ऐसे भगती जाए अब भगती का मिलना यह बड़ी कठी और मिलने के बाद फिर उसको सुरक्षित रखना वो एक बहुत बड़ी बात है जब तक परी पक नहीं ह गरब में आते ही वो कितनी सतरक हो जाती है खान पीन में सैयम बरती है पैर उटा नीचा ना टिक जा किता है बच्छे गजटका लग जा रात को करवट भी गलती से ले लेती है तो तुरंद सतरक होती है और कहीं मेरे बच्छे का दाब ना लगी हो और खराब ना हो जा मेरा अगर अगर वो कितनी चिन्तित रहती है तो आप जी ने इस बगती का जो लाल है इतनी सावधानी से परिपक करना पड़ेगा तब आपको सफलता होगी इसमें फाल पॉइंट है आन उपासना नहीं करनी संसारिक ब्योहार के जो भी कारिये हैं जो बगती परमात्मा की मर्यादा को भंग करते हैं वो नहीं करने और फिर आप सफल हो जाओगे तो अभी थोड़ी सी कठनाई आपको चल रही है घर घर में विरोध चल रहा है पती ने नाम ले लिया पतनी नहीं मानती मत सारी पूझा करूंगी तो कैसे ऐसे क्या कर रहा है पतनी ने ले लिया तो पती दुखी करता है तो धीरे धीरे ग्य पर भी ये वानी असर करेगी जैसे गारणू का मंत्र अचेत हुए उस रप के डशे हुए व्यक्ति पर जो सुन भी नी रहा समझ भी नी रहा और उसके उपर भी वो मंत्र बोल बोल कर उसके विश्क को उतार कर सचेत कर देता है और ये तो प्रमात्मा की वानी सवसिद है ये तो अपने पसू पक्सियों के उपर भी वानी जा रही है उनको भी उनके भी पाप डाउन हो रहे हैं ठीक है उनके पाप गणे हैं इसलिए पसू यो नहीं मिली तो वो पाप गठते रहेंगे जैसे कपड़ा किसी का ज्यादा मैला है हो गया है मैल हो गया है तो वो कई एक-दो बार साबन लगाने से सबत् pillar huge will हो जाएगा और जिसका थोड़ा मैला है एक-दो बार साबन लगाने से उज-वल लो ड़ को झाता है, तो यह साबन है प्रमाटमा का जो जो ग्यान है ससंग है वचन है यह साबन और जल दोनों का काम करता तो दिरे दिरे ये सट्सन्ग जिस घर में चल रहा है पडोसियों तक भी असर होगा आपका और आप के घर के पसू पकषियों पर भी इसका परभाव बढ़ेगा आप के घर कोई पसू पकषि ही रह रहे हैं उसके उपर भी दिरे गडिरे उसके अंदर ये वाणी का जो ग्यान यग का पुन उसम संग्रीत होगा और कुछ ऐसे पाप हैं जो ग्यान यग से ही खतम होते हैं और उसका विकलब ही नहीं है जैसे कपड़े कोक पहले थोड़ा मेला है तो जल से दोदिया साफ हो गया ज्यादा मेला है और भी मेल रहा तो साबल लगाना पड़ा और फिर भी कुछ डाग दबा रह जाता है थो ड्राइक लीन से साफ हो जाता है तो इसी प्रकार यह सभी के लिया हैं हमें अपने अंतै करना अपने जीव के उपर आत्मा के उपर जो मेल जमा होगे उन सभी पापों का नास करने के लिए ये सारे ही साधन अपनाने पड़ेंगे मंतर के जाब भी करने पड़ेंगे पांचों यग भी आपने करनी पड़ेंगी और तब जाकर के आपकी भक्ती सफल होगी तो इसमें फाल पॉइंट अग्दास आपको बता रहा है कि ये भर्मित ना होना ऐसे कोई विक्ती आपके साथ डिसकस भी करें तो उसको समझाना कि देखो पहले तो जब हम डॉक्टर के पास जाते हैं तो डॉक्टर की आउस्दी में हम स्वेम ही विवेचन करते हैं तो फिर उस डौक्टर के पास जाने की अँशिकता ही नहीं कि इसने दवाई ठीक नहीं दी तो कोई और देखो वहां से लो तो इसी परकार सबसे पहले तो ये देखो ये ग्ञान आज तक ना किसी ने सुना और ना सुनाया किसी के पास था ही नहीं और जिन महापुरसों के पास था उनको परतीबंद कर दिया था मालक ने परतीग्या करा दी थी कि अब ही इसको डिस्कलोज ना करना तो महापुरस थी वो अपनी अमरतवाणी में बोलके सारा कुछ लख ये एफिडेविट बनागे कबीर इस गौड ये वो फाइनल कर गे थी वो महापुरस जिनके दास बार बार उनके सुब नाम आपको सुनाता है और फिर हमारे सद्गरंत वसी का पर मानिद करते हैं कि कबीर इस गौड तो फिर ये कलियर हो गया कि आज तक कोई हमें यही निर्णे नहीं करके बताया कि भगवान कौन है और कैसा है अब जैसे राम किर्शन को और विश्नु जी को संकर जी को भगवान मानने वाले उन से अगर हम पूसा करते थे कभी वो कहता मैं समाधी लगाता हूँ बगवान देखा आपने बगवान दिखता थोड़ा ही हो तो निराकार है और ये बिशनु बिर माजी की मूरती रख रखी ये क्या फिर तो हमारा निराधार ग्यान था बेस लेस था हम डामा डॉल थे सथिर वो पूछ लो अभी तक जिन के विचा रहे हैं परमातमा ये तो निराकार है और ग्यान था है ये यही वो संत बताते है जिन बगवान ने जिन आखों देखा वाँ पर तो फिर इसमें कोई डाउट ने रहा कि हुई जगाउट है और कैसा है वो बगवान तो ये सारे कंसेट कलियर इस दास ने करे आज तक किसी दे ने कि तो इसी परकार इस साधना पर भी विश्वास करना किसी से डगमग ना होना क्यो असुब काम पर लगे